Hello guys, welcome to my another mini vlog. तो हम पहुँच गए गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई। यहाँ पे हमने फ़ोटो क्लिक करवाया और यहाँ पे हमने वंश के लिए गॉगल लिया। उसके बाद हम पहुँच गए ये in front of hotel Taj, यहाँ मुंबई पोर्ट। यहाँ से हम क्रूज़ हायर करेंगे और फिर निकलेंगे क्रूज़ राइडिंग पे। यहाँ पे अभी टाइम था हमारे पास, अब तक बुकिंग कर रहे थे विकास, तो मैंने सोचा कुछ फ़ोटोज़ क्लिक करा लूँ। तो अभी मैंने कुछ फ़ोटोज़ क्लिक कराए। इसके बाद मैं जाऊंगी क्रूज़ राइडिंग के लिए। विकास क्रूज़ की बुकिंग कर रहे हैं और वंश आराम से एंजॉय कर रहा है। वंश भी वेट कर रहा है कि क्रूज़ की राइडिंग कब जाएगा। इसको भी बहुत मज़ा आने वाला है। और मैंने फ़ोटो क्लिक करा ही लिया फाइनली। और इसके बाद मैं अब जाऊंगी क्रूज़ पर। आपको भी दिखेगा कि कितना मज़ा आ रहा है यहाँ पे, बहुत ही अच्छा लग रहा है, सारा सारा व्यू बहुत अच्छा है। और हम लोग आ गए हैं क्रूज़ पे फाइनली। विकास ने कोल्ड ड्रिंक पी ली, इससे पहले मैंने ली थी कोल्ड ड्रिंक। इसके बाद हम लोग फाइनली बैठ गए हैं क्रूज़ पे और हमारी राइड स्टार्ट होने वाली है और हम जाने वाले हैं हाफ एन आवर के लिए राइड पर। ये क्रूज़ स्टार्ट हो गया है। आप लोग देख सकते हैं कि सामने बहुत बड़े बड़े शिप थे भाई, मैंने तो लाइफ में पहली बार देखे इतने बड़े बड़े शिप। इतना मज़ा आ रहा है ना यहाँ पे, बहुत बहुत मज़ा आ रहा है। आसपास सिर्फ और सिर्फ शिप है, क्रूज़ है बस और पानी। वाओ, जस्ट वाओ, बहुत ही ब्यूटीफुल है, बहुत ही ब्यूटीफुल है। वाओ, आप लोग भी देख सकते हैं कि कितना अच्छा लग रहा है यहाँ पे। मैं तो कहती हूँ कि आप लोग को भी एक बार ज़रूर आना, कभी भी आप मुंबई आओ तो आप लोग यहाँ पे विज़िट ज़रूर करना। ये होटल ताज के जस्ट सामने ही है पोर्ट। यहाँ पे आपको क्रूज़ की बुकिंग करनी होती है और ये आपका पर्सनल क्रूज़ है। और गेटवे ऑफ इंडिया के जस्ट बैक साइड में आपको पैसेंजर क्रूज़ भी मिल जाता है, जहाँ पे बहुत सारे पैसेंजर एक साथ भी क्रूज़ पे जा सकते हैं। ये आपको पर्सनल हायर करना पड़ेगा, जो हमने हायर किया है। प्रेम भी इसी में आ गया है, वंश आराम से लेटा हुआ, अब इसको नींद आ रही है थोड़ी सी, तो हमने वंश को लेटा दिया। और हमारी फाइनली राइड होने वाली है कंप्लीट। तो आप कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको मेरा ये ब्लॉग आज का कैसा लगा। Thank you, bye bye.